हेलो, नमस्कार सभी साथियों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं सभी शानदार, ज़बरदस्त, जिंदाबाद होंगे। आज के हम इस वीडियो में देखेंगे कि जो भयंकर गर्मी का सीज़न चल रहा है, इसमें हमारे शरीर में जो है पानी की क्या हो जाती है, निरंतर कमी हो जाती है। तो साथ ही इसके बचाव देखेंगे और इसके जो पानी की कमी है, इसके क्या लक्षण होते हैं वो भी हम जान जाएँगे। तो शरीर में पानी की कमी के लक्षण हैं जो क्या होते हैं, जो वातावरण हाई टेम्परेचर होता है जिससे हमारे बॉडी में पानी की कमी हो जाती है। तो ये सब आप देख रहे होंगे, जानते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है, जो लक्षण है, खूब पानी पीने के बाद भी क्या होती है, हमें बार बार प्यास लगती है। पानी हम पीते जाते हैं लेकिन हमारी प्यास है जो ख़त्म नहीं होती है। इसके साथ ही लगातार क्या होता है, सिर दर्द होता है और हमें थकान महसूस होती है। क्या होती है? थकान महसूस होती है। शरीर का जो ब्लड प्रेशर है वह क्या होता है, कम होने लगता है, हमें घबराहट होने लगती है और मांसपेशियों में ऐंठन और दर्द सा रहता है, पूरे शरीर में जकड़न जैसी रहती है। इसके साथ है जो हमारी साँसें हैं वो कैसी होती हैं, इनकी गति वो है तेज़ चलने लगती है। हम जल्दी क्या हो जाते हैं, थक जाते हैं, हार जाते हैं। और अब इसके हम बचाव देखेंगे कि जो डिहाइड्रेशन है, निर्जलीकरण है, जो हमारे शरीर में पानी की कमी है, वह उसकी पूर्ति हम कैसे कर सकते हैं। तो इसके जो बचाव हैं बिल्कुल आसान है। हमें क्या करना चाहिए, जो फल हैं जैसे तरबूज, खरबूज, संतरा जैसे रसदार फलों का क्या करना चाहिए, अधिक मात्रा में हम उन्हें खाएँ या नियमित रूप से भी खाएँ। और देखिए जो ओ आर एस घोल है वह भी हम पी सकते हैं। शरबत है, नींबू, छाछ, आम का जो पना रहता है वह भी बहुत मज़ेदार होता है, नारियल का पानी, ये सब चीज़ें हैं जो हम पी सकते हैं। और जो हम फल है वह भी हम खाएँगे। और लगातार क्या है, हम पानी भी पीते रहेंगे। जब हमें थोड़ी सी भी प्यास लगे तो हमें पानी ज़रूर पीना चाहिए। अब देखते हैं हम ओंठ और जीभ का सूखना भी क्या है, इसके लक्षण है कि हमारी बॉडी में पानी की कमी हो रही है। और इसका एक जो बचाव है, जो घर से हम बाहर निकले तो हमारे उस वक्त निकलते समय क्या होना चाहिए, साथ में पानी की बोतल है वो साथ ले जाए, ताकि हमें पानी जब भी प्यास लगे तो हम पानी पी सकते हैं। और जो चाय कॉफ़ी है इनके सेवन से हमें बचना चाहिए। तो ये सब चीज़ें हैं, इसके द्वारा हम क्या कर सकते हैं, जो पानी की कमी है उसको पूरा कर सकते हैं।